हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Reshma Boutique यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर आज मैं आपको बताऊंगा स्लीव्स में नई तरीके से बिल्कुल Piping निकालना, ठीक है। तो हमारी स्लीव्स हैं, ये दोनों स्लीव्स हैं, ठीक है, एक नीचे रखी है और एक ये वाली स्लीव्स है। तो इन दोनों स्लीव्स को हमने इस तरीके से यहाँ पर रख दिया कि तो उठा कर रख देते हैं एक तरफ, और यहाँ पर लिए हमने Piping यानी शलवार का कपड़ा लिया है, जिससे यहाँ पर आपकी तुरपाई भी बच जाएगी। चौड़ाई ली है सवा इंच की, ठीक है। इस तरीके से आपको चौड़ाई लेना है, इसमें आपकी तुरपाई भी बच जाएगी और आस्तीन अच्छी भी दिखेगी स्लीव्स, ठीक है। तो हमें यहाँ पर इस तरीके से अपने स्लीव्स को लेना है, Piping उठाना है। Piping उठाने के बाद में आप यहाँ पर इस तरीके से एक साइड से फोल्ड कर देंगे, इस प्रकार पूरी इस पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस पर दोस्तों आप चाहें तो प्रेस वगैरह भी कर सकते हैं, जिससे अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी, नहीं तो आप पीछे हाथ लगा के सिलाई लगा लें तो भी बेहतरीन फिनिशिंग आएगी। दोस्तों ये बिल्कुल नया फार्मूला है, वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे दोनों Piping पे। मैं आपको दोनों स्लिप्स एक संग दिखाऊंगा, एक स्लिप्स नहीं दिखाऊंगा, दोनों स्लिप्स पे Piping लगा कर दिखाऊंगा, और बिल्कुल सिंपल तरीके से और बिल्कुल ही नया तरीका है ये जो आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम कट कर लेंगे Piping पर सिलाई लगा के, और हमने दोनों Piping पे यहाँ सिलाई लगा ली है। स्लीव्स को हमें लेना है इस तरीके से, यहाँ पर रखेंगे इस प्रकार, और अपने यहाँ पर Piping जो हमारी पट्टी है Piping के लिए शलवार का कपड़ा लिया, उसको इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। आपको Piping की चौड़ाई मैंने आपको दिखाई दी कि वो सवा इंच की हमें लेना है, जो बिल्कुल परफेक्ट आएगी एकदम, मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हम एक स्लीव्स में सिलाई लगा लेते हैं और यहाँ पर दूसरी स्लीव्स लेंगे, उसमें भी हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे, इस तरह रखेंगे और सिलाई को लगा लेंगे, ठीक है। पीछे हाथ लगा के अगर आप काम करते हैं कोई भी तो उस पर सिलाई में फिनिशिंग बेहतरीन आती है। आप आदत एक बना लें कि पीछे हाथ लगा के मशीन के और आप अपना काम करें, ठीक है। तो हमने यहाँ इस तरीके से लगा दिया है। एक्स्ट्रा जो Piping है उसे कट कर लेंगे, और कट करने के बाद अब यहाँ पर समझिए, यहाँ ध्यान से देखिए वीडियो कि हमारी जो कि हमने सिलाई लगा ली है, ठीक है। इस तरीके से आपको मार्जिन पलटना है। देखो मैं दिखाऊं आपको आराम से, ये इस तरीके से पलटना है मार्जिन को। आप प्रेस कर लें इस पर, या आप नाखून भी मार सकते हैं इस तरह। तो इस तरह यहाँ पर आप पूरी स्लेब्स पे नाखून लगा लें। आप देखिए यहाँ पर हमारा मार्जिन इस तरह पलट गया है, ये देखिए, ठीक है। ये मार्जिन यानी कि नीचे की साइड में है। अब यहाँ पर हमारा एक कपड़ा बिल्कुल फ्री है, इसको इस तरीके से आप यहाँ पर फोल्ड कर लें। देखो जितनी चौड़ी आप निकालना चाहें उतनी चौड़ी निकाल सकते हैं। पीछे की साइड में आप इस तरह देखें। अब यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पर Piping की जड़ में भी सिलाई लगा सकते हैं और स्लीव्स के ऊपर भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर स्लीव्स के ऊपर लगाऊंगा।
तो यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे, देखो बिल्कुल आराम से Piping निकल जाएगी और बहुत जल्दी Piping निकल जाती है। आप सारी स्लीव्स में जितने भी आपके पास बुटीक पे सिलने आते हैं या आप अपने घर पे सिलती हैं जो भी हैं, तो यहाँ पर आप इसी तरीके से अगर Piping लगाएंगे तो आपकी तुरपाई भी बचेगी और थोड़ी क्वालिटी भी आ जाएगी, ठीक है, जिससे कस्टमर खुश होगा। आप कस्टमर के बगैर कहे कुछ अगर नया काम कर देते हैं तो कस्टमर आपका अच्छा कस्टमर पक्का हो जाता है, जो कहीं भी नहीं जा पाएगा। वरना ज़रा ज़रा सी इस Piping का टेलर लोग पैसा ले लेते हैं। आप अगर थोड़ा काम फ्री में कर देंगे ना तो आपकी दुकानदारी जो है, जो आपका कस्टमर है, वो आपके पास से कभी जाने वाला नहीं है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये देखिए इस तरह से पलटना, आप चाहें तो इतनी चौड़ी भी निकाल सकते हैं और पतली भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल पतली निकाल रहा हूँ। ज़्यादातर मैंने यहाँ पर देखा है लोग जैसे ब्लाउज़ की Piping निकालते हैं वैसे निकाल देते हैं, मगर ये Piping क्या है जल्दी निकल जाएगी और इसमें तुरपाई का कोई झंझट नहीं है, ना ही इसका मार्जिन पीछे की साइड में पलटेगा जो आप कभी भी बाहर दिखे। यहाँ पर देखिए मैंने दोनों इसमें Piping निकाल दी है। Piping की फिनिशिंग देखिए कितनी बेहतरीन इसमें फिनिशिंग है बगैर प्रेस के। और आप पीछे की साइड से देखिए जो ये कपड़ा उठ रहा है ना ये वाला, इसमें आप तो या तो आप तुरपाई कर लें इस तरह, या आप यहाँ पर किनारे पर सिलाई लगा सकते हैं। तो फिलहाल मैं सिलाई लगाऊंगा कि तुरपाई का झंझट मुझे खुद ख़त्म करना है, क्योंकि तुरपाई में काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से दूसरी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हम पूरी सिलाई लेके चलते हैं इस प्रकार। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसके पीछे कितनी फिनिशिंग होगी और यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद आप बाहर से देखिए कितनी फिनिशिंग के संग हमारी यहाँ पर Piping निकल चुकी है, ठीक है। आप पीछे की साइड से देखिए, आप देखिए कितना यहाँ पर बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे हमने पीछे की साइड से ही सिलाई लगाई है, कितनी फिनिशिंग के संग है। तो आप इसी तरह लगाएं। तो मैं यहाँ पर अब आपको दूसरी स्लीव्स में भी बताऊँगा, ठीक है। दोनों स्लीव्स एक संग बता रहा हूँ आपको, एक स्लीव्स नहीं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेंगे इसी तरह। आपको एक पैर की सिलाई लगाना है जिससे हमारा मार्जिन पूरा दब जाए। और यहाँ पर जो Piping की चौड़ाई है मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ कि आपको सवा इंच लेना है अगर आपको पीछे से मार्जिन बिल्कुल किनार पर सिलाई लगाना है तो। ये देखिए यहाँ पर ये भी बिल्कुल फिनिशिंग के संग है, एकदम बेहतरीन सिलाई और बिल्कुल नया तरीका आपको बताया है। ये देखिए पीछे की साइड से भी आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के संग और किनार पे यहाँ पर सिलाई है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी दोनों Piping निकल चुकी हैं और इस तरह से अगर आप Piping निकालते हैं तो आप हर सूट में, हर कुर्ती में यहाँ पर निकालेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके बताएं। आपको क्या नई कटिंग चाहिए या कोई नई टिप्स चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताएं। चलिए दोस्तों मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.